DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
Rajasthan में लॉकडाउन फ़ेज़ फाइव अगले एक महीने यानी 30 जून तक जारी रहेगा। रविवार को सरकार की ओर से अतिरिक्त मुख्य सचिव गृह राजीव स्वरूप ने नई गाइडलाइन राजस्थान के लिए जारी कर दी है। फिलहाल मेट्रो, स्कूल और सभी शैक्षणिक संस्थाएँ, मॉल और धार्मिक स्थल जनता के लिए बंद रखे गए हैं। इसके अलावा सभी दुकानें कुछ प्रतिबंधों के साथ खोली जा सकेंगी। जहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा, इसके लिए सरकार ने नई गाइडलाइन के अंदर निर्देशित किया है। साथ में सभी दुकानदारों को दुकानें खोलने की अनुमति होगी। दुकानदार द्वारा बिना मास्क के सामान नहीं बेचा जाएगा। ग्राहकों के बीच छः फीट की दूरी सुनिश्चित करना बेहद ज़रूरी होगा। छोटी दुकान पर एक समय में दो और बड़ी दुकानों में पाँच से अधिक लोग जमा नहीं होंगे। अगर कोई भी व्यापारी इसका उल्लंघन करता है तो उसकी दुकान को सील करने का निर्देश भी नई गाइडलाइन के अंदर किया गया है। साथ ही नाई की दुकान, सैलून और ब्यूटी पार्लर में हर ग्राहक के बाद सुरक्षा सावधानियाँ बरती जाएँगी, इसके लिए निर्देशित नई गाइडलाइन में किया गया है। स्टॉल, चाय की थड़ी और ठेला लगाने वाले भी साफ सफाई का पूरा ध्यान रखेंगे। सामाजिक दूरी का ध्यान प्रदेश की तमाम जनता को रखना होगा, इस बात का जिक्र नई गाइडलाइन में प्रदेश सरकार ने किया है। साथ ही पार्कों में संपर्क रहित प्रवेश के लिए दरवाजे खुले रखे जाएँगे। सभी छूने और संपर्क वाली जो गतिविधियाँ हैं वो बंद रहेंगी, जैसे ग्राउंड के अंदर जो खुली जिम है, झूले हैं, इनके साथ ही तमाम जो बाकी की चीज़ें हैं वो सभी ढकी हुई रहेंगी, बंद रहेंगी। यदि किसी भी पार्क के अंदर अगर पूजा स्थल है तो वहाँ पर प्रतिबंध रहेगा और साथ में जो पार्क का इंचार्ज होगा उसको तमाम गाइडलाइन के नियमों की पालना के लिए जिम्मेदार रहना होगा, उसकी जिम्मेदारी इसके लिए सुनिश्चित की गई है। शादी के लिए उपखंड मजिस्ट्रेट जो हैं उनको सूचना देनी होगी। पहले जो गाइडलाइन थी उसके मुताबिक ये था कि किसी भी प्रकार की शादी के दौरान उपखंड मजिस्ट्रेट से मंजूरी लेनी होगी और उसके बाद ही शादी हो शादी की जा सकती थी। लेकिन अब जब नई गाइडलाइन आई है तो उस गाइडलाइन के मुताबिक शादी के लिए अब केवल उपखंड मजिस्ट्रेट को सूचना दे, देनी होगी, लेकिन सामाजिक दूरी जो है उसको भी सुनिश्चित करना होगा। पचास से अधिक लोग किसी भी शादी के अंदर एकत्रित नहीं होंगे। इसके साथ ही जो अंतिम संस्कार की प्रक्रिया है, क्रियाएं हैं, उसके अंदर भी बीस लोगों को ही अनुमति दी गई है। इसके अलावा जितने भी सरकारी दफ्तर हैं और निजी कार्यालय हैं वहाँ पर अपनी पूर्ण क्षमता के साथ कार्य संचालित किए जा सकेंगे। निजी दफ्तरों में वर्क फ्रॉम होम को प्रोत्साहन दिया जाएगा, इसके लिए निर्देशित किया गया है। साथ ही जिन्हें सोशल डिस्टेंसिंग और मुख्य सावधानियों का पूरी तरीके से ध्यान भी रखना होगा और जहां पर इन तमाम नियमों का नियमों को नज़रअंदाज किया जाएगा वहां पर कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। कर्मचारियों के लिए सभी को मुख्य द्वार पर ही सैनिटाइजेशन, स्क्रीनिंग और हाथ धोने की व्यवस्था करनी होगी। अगर ऐसा कहीं पर नहीं पाया जाता है तो उसके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। साथ में नई गाइडलाइन के मुताबिक जो छूट हैं वो हॉटस्पॉट, क्लस्टर और कंटेनमेंट जो एरिया है वहाँ पर किसी प्रकार से लागू नहीं होंगी। वहाँ पर तमाम पाबंदियाँ पहले की तरह ही अभी भी लागू रहेगी। साथ में कुछ गतिविधियां हैं जिनकी अनुमति फ़िलहाल नहीं दी गई है, वो भी हम आपको बता देते हैं। गृह मंत्रालय ने अनुमति प्राप्त सेवाओं के अलावा सभी अंतर्राष्ट्रीय हवाई यात्रा फिलहाल बंद रखी हैं। साथ ही मेट्रो रेल सेवाएं भी चालू नहीं की जाएगी। इसके साथ ही जो सभी स्कूल, यूनिवर्सिटी, शैक्षणिक संस्थाएं, कोचिंग संस्थान बंद रहेंगे। मॉल, cinema hall, gym, स्वीमिंग पूल, theatre, bar, auditorium पहले की तरह ही बंद रहेंगे। रेस्टोरेंट को सिर्फ और सिर्फ होम डिलीवरी और टेक अवे की अनुमति है। रेस्टोरेंट पर कहीं पर भी बिठाकर खाना नहीं खिलाया जाएगा। सभी धार्मिक स्थल और जो पूजा स्थल हैं वो जनता के लिए बंद रहेंगे। पहले एक खबर चल रही थी कि नई जो गाइडलाइन आएगी उसके अंदर छूट दी जा सकती है धार्मिक स्थलों पर जाने की, लेकिन जो सरकार ने, राजस्थान सरकार ने फैसला लिया है उसके मुताबिक सभी धार्मिक और पूजा स्थल भी जनता के लिए बंद रहेंगे। किसी को भी राज्य के अंदर आवागमन पर प्रतिबंध नहीं होगा। पहले जो प्रतिबंधित चीज़ें थी जिसके मुताबिक एक राज्य से दूसरे राज्य जाने के लिए पास की आवश्यकता होती थी, लेकिन अब आप किसी भी प्रकार के पास की ज़रूरत नहीं होगी। एक राज्य से दूसरे राज्य जाने के लिए, आने जाने के लिए कमर्शियल परिवहन यात्रा से पहले और बाद में सभी सुरक्षा मानकों का पालन करना होगा। सीटों को छूने वाले स्थानों को सैनिटाइज किया जाएगा, जिसके अंदर बस, टैक्सी, कैब, ऑटो आदि के जितने भी संचालन हैं उनकी अनुमति दे दी गई है, लेकिन जो सिटी बस सेवा है वो अभी शुरू नहीं हुई है। अग्रिम आदेश तक जितनी भी प्रदेश के अंदर सिटी बसेस हैं वो फ़िलहाल शुरू नहीं होंगी। और ख़ास तौर पर इस नई गाइडलाइन में एक बात का जिक्र किया गया है जिसमें ये कहा गया है क्योंकि बच्चों की अभी ऑनलाइन लर्निंग क्लासेस चल रही है और इसीलिए अब सरकार ने खास तौर पर जोर दिया है जागरूकता अभियान के ऊपर, और इसीलिए पढ़ाई के साथ साथ बच्चों को कोरोना से जानकार कोरोना से बचाव के लिए जानकारी देने के निर्देश दिए गए हैं। सभी स्कूलों को, कॉलेज को जहां पर ऑनलाइन क्लासेस चल रही है उनसे आ, उनको निर्देशित किया गया है कि अब बच्चों की जब ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी तो उनको कोरोना से बचाव के लिए जागरूक किया जाए और जागरूकता अभियान शुरू किया जाए, जिसमें मास्क लगाने, छः फीट की दूरी बनाने और साबुन से बार बार हाथ धोने की जानकारी लगातार बच्चों को दी जाए। इसी के साथ राज्य सरकार ने जो नई गाइडलाइन जारी की है उसके अंदर जिले के जो अधिकारी हैं, जिले के जो कलेक्टर हैं, उनको भी अधिकार दिया गया है। अगर उनको ये महसूस होता है कि किसी जगह पर नियमों की अवहेलना हो सकती है या फिर कहीं पर स्थिति अगर बिगड़ती हुई नज़र आ रही है, सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं दिखाई देती है, तो कलेक्टर अपने स्तर पर वहां पर प्रतिबंध लगाने का फैसला भी ले सकते हैं।